सरकार चाहे कितने भी विज्ञापन चला के हमें ये बताने की कोशिश करे कि शराब स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होती है, फिर भी लोग कहाँ मानने वाले हैं। और शराब एक ऐसी चीज़ है जो कि हमारे जन्म से पहले भी थी, अभी भी है और आगे भी रहने ही वाली है। और दोस्तों ये तो अब एक फैशन बन चुका है। आज हम बात करने वाले alcohol manufacturing company Global Spirits के बारे में। तो दोस्तों मैं आपका दोस्त सतीश कुमार एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूँ और अब हम वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे ग्लोबल स्पिरिट्स के बिजनेस डिवीजन के बारे में। तो यहाँ पर देखिए इसके दो बिजनेस है मेनली, पहला है मैन्युफैक्चरिंग और दूसरा है कंज्यूमर बी टू सी। सबसे पहला जो इनके पास जो प्रोडक्ट है वो है E N A. E N A का मतलब है एक्स्ट्रा न्यूट्रल अल्कोहल। और दोस्तों ये एक रॉ मटेरियल होता है अल्कोहल बनाने के लिए। तो ये काफ़ी बड़ी बात है कि ये कंपनी वो चीज़ बनाती है जिससे कि अल्कोहल बनेगा। ई एन ए जो है इस बिजनेस की बैकबोन है, क्योंकि अब आप समझ गए हैं कि जो चीज़ इन जो चीज़ रॉ मटेरियल है वही इनके पास अवेलेबल है, तो ये इनको दूसरी कंपनियों के ऊपर प्राइसिंग की पावर देती है और ये ई एन ए को दूसरी कंपनियों को सप्लाई भी करते हैं। इसके बाद दूसरा सेगमेंट है फ्रेंचाइज बोटलिंग का। इसका मतलब है कि ये कंपनी दूसरी कंपनियों के लिए बोटलिंग में भरकर उन्हें फिर आगे सप्लाई करती है। बोटलिंग वॉल्यूम में एक बात गौर करने वाली है कि एफ आई सेवनटीन से देखिए यहाँ पर लगभग three point three millions cases इनके लिए प्रोड्यूस कर रहे थे और जो कि देखिए घट गया था। एफ आई ट्वेंटी वन में ये वॉल्यूम घटा था। तो बावजूद इसके कि जो वॉल्यूम गिरी है, कंपनी ने यहाँ पर अपना प्राइस को बढ़ा के रखा और जिससे ही कंपनी को कुछ ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ। और तो ये दर्शाता है कि कंपनी के पास यहाँ पर भी एक प्राइसिंग पावर है। इसके बाद इनका तीसरा बिजनेस सेगमेंट है बाई प्रोडक्ट्स। बाई प्रोडक्ट्स में देखिए ये एनिमल फीड इंडस्ट्री में काम आता है। उसके बाद फिर यहाँ पर सी ओ टू भी निकलती है जो कि रेफ्रिजरेटेड लिक्विड और ड्राई आइस के बनाने के काम आता है। इसके बाद हम बात करेंगे इनके कंज्यूमर बिजनेस की। तो यहाँ पर देखिए आपको दो नाम बड़े सुनने को मिलेंगे। पहला है I am I L, जिसका मतलब है इंडियन मेड इंडियन लिक्विड, और दूसरा है I am F L, जो कि है इंडियन मेड फॉरेन लिक्विड। इन दो शब्दों को आप थोड़ा ध्यान में रखें, आगे हम इन सब के बारे में बात करने वाले हैं। अब हम बात करते हैं कंपनी के कंज्यूमर सेगमेंट की। तो यहाँ पर देखिए लोकल ब्रांड्स हैं जैसे कि नींबू, घूमर, हीर रांझा और नारंगी। जनरली ये जो फेमस है ये राजस्थान साइड में फेमस है। ग्लोबल स्पिरिट्स की एक सब्सिडरी कंपनी है यूनिबेव, जिसके थ्रू ये अपने प्रीमियम सेगमेंट्स में भी अपनी शराब को बेचती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि काफ़ी अच्छे अच्छे नाम है, शायद आपने सुने भी हों, गवर्नर रिजर्व, ऑक्टेन और लफायर। ग्लोबल स्पिरिट्स में से मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस जो है 57% कंट्रीब्यूट करता है और कंज्यूमर 43% के लगभग इसमें रेवेन्यू में कंट्रीब्यूशन करता है। अब हम ये देखेंगे कि मैन्युफैक्चरिंग में इन तीनों सेगमेंट में से कौन कितना कितना यहाँ पर कंट्रीब्यूशन कर रहा है। सबसे ज़्यादा E N A 44% contribute कर रहा है, बाई प्रोडक्ट्स लगभग 12% कंट्रीब्यूशन कर रहा है और बोटलिंग के कारोबार से इन्हें लगभग 1% के आसपास कंट्रीब्यूशन मिल रहा है। अब हम बात करेंगे कंज्यूमर सेगमेंट में जो वैल्यू सेगमेंट और जो प्रीमियम सेगमेंट है वहाँ से इन्हें कितना कितना इन्हें रिवेन्यू मिलता है। 99% रिवेन्यू इन्हें मिलता है वैल्यू सेगमेंट से, जो कि है I am I L से, और जो प्रीमियम सेगमेंट है उन्हें वहाँ से सिर्फ 1% का रिवेन्यू मिलता है।
तो दोस्तों अब हम बात करेंगे कुछ फाइनेंशियल रेशियो की। तो यहाँ पर देखिए इबिटा में देखिए लगभग यहाँ पर एफ आई सेवनटीन जो फिफ्टी नाइन करोड़ था वो बढ़कर अब इसमें देखिए दो सौ इकसठ करोड़ तक पहुँच चुका है। और सेम यहाँ पर प्रॉफिट आफ्टर टैक्स देखिए, प्रॉफिट जो लगभग सात करोड़ के आसपास होता था अब ये लगभग एक सौ इकतालीस करोड़ तक पहुँच चुका है एफ आई ट्वेंटी वन में। और डेट टू इक्विटी रेशियो देखिए एफ आई सेवनटीन से लेकर एफ आई ट्वेंटी वन तक ये काफ़ी नीचे आ चुका है और कंपनी लगातार अपने डेट को यहाँ पर कम करती हुई दिख रही है। इसके बाद हम बात करेंगे कंपनी या कुछ रिटर्न रेशियो की। एफ आई एटीन में देखिए आर ओ ई लगभग छः परसेंट था और अभी रिसेंटली ये ट्वेंटी फाइव परसेंट तक पहुँच चुका है। और सेम ऐसे ही आर ओ सी का नंबर देखिए लगभग दो परसेंट पे होता था और कंपनी वहाँ से लेकर अभी तक ट्वेंटी वन परसेंट तक ग्रो कर चुकी है और कंपनी अपनी कैपेसिटी को काफ़ी अच्छे ढंग से यूटिलाइज कर रही है। पहले कंपनी के देखिए आठ से नौ परसेंट के आसपास होते थे और दो हज़ार बीस के बाद से देखिए फिर डबल डिजिट ग्रोथ देखने को यहाँ पर मिली और अभी ये लगभग तेईस परसेंट के आसपास पहुँच चुका है। और सेम यहाँ देखिए सेल से जो लगभग पाँच सौ छियासी करोड़ रुपये होती थी और अभी वो हमें देखने को यहाँ पर बारह सौ से तेरह सौ करोड़ तक पहुँच चुकी है। तो कंपनी देखिए काफ़ी अच्छा इसमें देखिए मुनाफा कमा रही है। और उसके बाद हम नज़र डालेंगे इसके अर्निंग पर शेयर पे। तो यहाँ पर देखिए पहले जो दो रुपये चौंतीस पैसे होता था मार्च दो हज़ार पंद्रह में, अभी ये लगभग अड़तालीस से पचास रुपये के आसपास है। तो काफ़ी अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है Globus Spirits में। इसके बाद हम बात करेंगे जो इनके जो कंपटीटर्स हैं उनके मुकाबले में कंपनी कहाँ पर है। तो यहाँ पर देखिए कंपनी का जो पी है Globus Spirits का वो लगभग बीस का है और इसके अगेंस्ट में देखिए जो बड़े प्लेयर्स हैं वो सेवेंटी सिक्स पे है, यूनाइटेड बेवरेज वन थर्टी थ्री पर है, रेडिको खेतान फिफ्टी टू पे है। इससे जो नीचे है वो लगभग जी एम ब्रूवरीज और एसोसिएट अल्कोहल है। इनके बारे में भी इन फ्यूचर हम कभी वीडियो बनाएंगे। और दोस्तों मैंने एक वीडियो और बनाई हुई है जिसमें कि मैंने टॉप अल्कोहल की कंपनियों के बीच में कंपैरिजन किया हुआ है। अगर वो वीडियो अभी तक आपने नहीं देखी है तो ज़रूर देख ले, थोड़ा सा आपको उससे और बेनिफिट होगा। दोस्तों अभी तक हमने जितनी भी चीज़ें हमने बात की हैं Globus Spirits के बारे में सभी चीज़ें काफ़ी अच्छी लगी हैं, पर एक चीज़ पर हम ध्यान देते हैं। यहाँ पर देखिए प्रमोटर्स की जो होल्डिंग है सितंबर के क्वार्टर में इन्होंने यहाँ पर अपनी लगभग पाँच परसेंट अपनी होल्डिंग डाउन की है। एफ आईज ने अपनी यहाँ पर होल्डिंग बढ़ाई है और डी आईज ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई हुई है। अब हम बात करेंगे इनके प्लांट लोकेशन की। तो इनके पास प्लांट है राजस्थान में, हरियाणा, बिहार और वेस्ट बंगाल में। इसके बाद हम चेक करेंगे इनका स्टेट वाइज मार्केट शेयर। तो यहाँ पर देखिए राजस्थान में का मार्केट शेयर 29% और वेस्ट बंगाल में दो परसेंट और हरियाणा में आठ परसेंट। हमने सभी पॉइंट्स पे बात कर ली है Globus Spirits की। तो आइए इसका अब एक निकालते हैं कंक्लूजन। तो यहाँ पर देखिए सबसे बड़ा जो पॉइंट है यहाँ पर कि कंपनी के पास एक बैलेंस प्रोडक्ट पोर्टफोलियो है। Globus Spirits एकमात्र ऐसी अल्कोहल मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है जो कि देखिए शुरू से लेकर आखिरी तक सभी काम करती है, जिसमें कि वो रॉ मटेरियल बनाती है, फिर वो बोटलिंग भी करती है और फिर उसके बाद अपने लिए तो अल्कोहल बनाती ही है, साथ में दूसरी कंपनियों के लिए भी वो सप्लाई करती है। इंडिया के अंदर लार्जेस्ट ई एन ए प्रोड्यूसर है Globus Spirits, तो वो भी एक बहुत ही बड़ा प्लस पॉइंट है।
ऊपर के दोनों पॉइंट्स इसे पावर देते हैं, प्राइसिंग की पावर, क्योंकि अब ये कंपनी प्राइस अपने कंट्रोल कर सकती है, तो ये भी यहाँ पर एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है। इसके बाद देखिए जो चीज़ मुझे इसमें पसंद नहीं आई है वो इसमें थी कि जो इसके प्रमोटर्स है उन्होंने अपनी होल्डिंग डिक्रीज़ की है, तो मुझे लगता है कि थोड़ा सा हमें यहाँ पर एक क्वेश्चन रहना पड़ेगा। आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना आप इस कंपनी में अभी तक इन्वेस्टेड हो कि नहीं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, और अगर आपका कोई भी सवाल है तो वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो दोस्तों मैं अब आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।